हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब जामया में गोली चलने के आज जो घटना हुई है उस पर आमादनी पार्टी के सांसर संजर सिंग हमाई साथ बात करने के लिए मौजूद है सर आज ये जो घटना हुई है इसको लेकर काफी संगीन आप खड़काओ बयान दिलवाया उसमें सफल नहीं हुए फिर केजरीवाल को आतंकवादी कहलवाया उसमें सफल नहीं हुए फिर दिल्ली के अंदर नेता खोजे कौन लड़ सकता है केजरीवाल से उसमें सफल नहीं हुए विजली पानी चिकिस्या सिक्षा पे इनके पास कोई मुद्दा है नहीं तो मुद्दा विहीं नेता विहीं हतास भारती जन्ता पार्टी हार के डर से अब । चुनाउ टलवाना चाहती है और दिली का चुनाउ टलवाने के लिए ये दंगे फसाद इस तरह की एक रणनिती बना रहा है साजी स्रच रहा है बताईए आप इतने पुलिस वाले वहां मौझूद थे एक अपराधी पे कारवाई नहीं कर पाए हाथ पे हाथ धरे बैठे रहे तो मेरा तो सीधा आरोप है दिल्ली पुलिस ने अपने हाथ खुद से नहीं बांधे उनके हाथ ग्रे मंत्री मिस्साहने बांधे हैं जो हिंदुस्तान की आजादी के बाद का सबसे नाकारा ग्रे मंत्री है मैं तो कहना चाऊंगा दिल्ली के अंदर 24 घंटे में 9 हत्याएं हो जाती है वकीलों पे गोलिया चल जाती है चात्रों पे लाठिया चल जाती है 220 राउंड फायर दिल्ली की एक रहेगी क्या चभी बन रही आज हंदुस्तान की दुनिया में कौन से देश हैं हम अपराद हिंसा वाले देश है अरे आज तो बापू की बापू का बलिदान दिवस है रास्ट पिता महात्मा गांधी का बलिदान दिवस है हम हिंसावादी देश है और इस देश के अपने पद पर बने रहने का हाक नहीं है ऐसे नाकारा ग्रिह मंत्री को अपने पद पर रहने का अधिकार नहीं है इस Father अगर इस तरह से हालाद बने रहे तो लगता है जुनाव हो पाएंगे यह तो data को कि क्या ऐसे तत्तों के सामने चुनावायों घुटने टेक देगा या फिर इनके खिलाफ सक्ती से करवाई करेगा। लेके आ रहा हूँ।